Dear student, good evening. स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल प्रतियोगिता संसार में। आज का हमारा अध्ययन जो टॉपिक है वो है population growth, जनसंख्या वृद्धि। इसमें हम जनसंख्या वृद्धि क्या है, जनसंख्या वृद्धि के जो क्षेत्र है और जनसंख्या वृद्धि के जो चरण है, जनसंख्या वृद्धि से उत्पन्न समस्या और जनसंख्या वृद्धि को नियंत्रित करने के उपाय, इन सभी टॉपिक का अध्ययन करेंगे। तो सबसे पहले हम अध्ययन करते हैं जनसंख्या वृद्धि या population growth की सामान्य जानकारी। तो जनसंख्या की दृष्टि से भारत का विश्व में 2011 की जनगणना के अनुसार दूसरा स्थान था, यानी कि पुराने जो जनगणना है उनके अनुसार भारत का दूसरा स्थान था और वर्तमान में जो जनगणना हुआ है उसके अनुसार विश्व में प्रथम स्थान हो गया है। सन उन्नीस सौ इक्यानवे में जनगणना के अनुसार यदि हम देखें तो भारत की जो जनसंख्या थी वो कितनी थी, चौरासी करोड़ तिरसठ लाख थी। लेकिन सन 2011 में बढ़कर ये कितना हो गया, एक अरब दो करोड़ एक लाख तिरानवे हज़ार चार सौ बाईस से अधिक हो गई। और वर्ष 2001 में भारत की जो जनसंख्या की वार्षिक वृद्धि दर थी वो 1.95 परसेंट रही है। और यह वृद्धि इतनी तेज गति से हुआ है कि भारत के सम्मुख ये क्या है, गंभीर समस्या उत्पन्न कर दिया है, क्योंकि इसके वजह से क्या हो रहा है, बहुत सारे खाद्यान्न उत्पन्न, रोजगार वगैरह सभी प्रकार की समस्याएं भारत के सामने आ रही है। यह वृद्धि जो है वो भारत में पूर्व जो महापंजीकार है और जो जनगणना आयुक्त के अनुसार भारत में 120 से 130 लाख तक व्यक्ति प्रतिवर्ष बढ़ते जा रहे हैं। यानी कि इसमें ये बताया गया है कि जो भारत की जनसंख्या है वो प्रतिवर्ष 120 से 130 लाख व्यक्ति बढ़ रहे हैं और केवल इन्हीं बढ़ती हुई जनसंख्या के लिए भारत को प्रतिवर्ष 25 लाख मकान और एक लाख छब्बीस हज़ार स्कूल, तीन लाख बहत्तर हज़ार अध्यापक, एक करोड़ बीस लाख कुंटल जो अनाज है और तिरालीस लाख नए रोजगार के अवसर चाहिए। ये सभी क्या है, इनके सामने एक बड़ी समस्या बन गई है जनसंख्या वृद्धि के वजह से इस प्रकार की, जो कि बहुत ही क्या है, दयनीय स्थिति है भारत के लिए। इन आंकड़ों से हम भारत में बढ़ती हुई जनसंख्या तथा उनके द्वारा उत्पन्न कठिनाइयों का अनुमान लगा सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ही बड़ा आंकड़ा है। और यही कारण है कि भारत में जनसंख्या वृद्धि को कम करने के उपाय अपनाए जा रहे हैं विशेष रूप से, किंतु वो भी असफल हो रहा है, क्योंकि भारत में साक्षरता दर जो है वो कम है और ग्रामीण क्षेत्रों में खास करके, और यहाँ पर अंधविश्वास, रूढ़िवादी वगैरह है, जिसकी वजह से ये जो साक्षरता है उनमें सफलता नहीं पाई जा रही है और जनसंख्या वृद्धि को कम करने में विशेष सफलता नहीं मिल रही है। तो ये है population growth या जनसंख्या वृद्धि। फिर हम देखते हैं जनसंख्या वृद्धि के चरण। तो भारत में जनसंख्या वृद्धि के जो प्रतिरूप है वो किस प्रकार थे या उसके चरण किस प्रकार से थे, उसका अध्ययन करेंगे।
जनसंख्या वृद्धि के विभिन्न चरण, different phase of population growth. First है जनसंख्या वृद्धि का धीमा चरण, यानी कि धीमी जनसंख्या वृद्धि। आंकड़ों से पता चलता है कि भारत में सन 1921 तक नाममात्र की जनसंख्या वृद्धि हुई। इस समय दो उन्नीस सौ ग्यारह से उन्नीस सौ इक्कीस के मध्य जनसंख्या वृद्धि दर जो है नकारात्मक थी, इसमें zero point three one percent ही रही है। इस अवधि में क्या हुआ, देश में प्लेग वगैरह, हैजा और सूखा महामारी जैसे प्राकृतिक प्रकोप से वन करोड़ और बारह लाख लोग जो थे उनकी मौत हो गई थी। इस वजह से यहाँ इसमें क्या रही, जनसंख्या वृद्धि दर जो है धीमी रही, नकारात्मक रही। फिर सेकंड जो चरण है या अवस्था है उसमें जनसंख्या वृद्धि का औसत चरण कहा जाता है। इसमें जनसंख्या वृद्धि का थोड़ा क्या हुआ, उसमें गति आई। भारत में 1921 से उन्नीस सौ इक्यावन की अवधि को जनसंख्या वृद्धि का औसत समय कहा जाता है, क्योंकि इसमें थोड़ा सा वृद्धि हुई और इन तीस वर्षों की अवधि में मात्र 11 करोड़ जनसंख्या बस बढ़ी और इस चरण में होने वाली वृद्धि की दर 1.22% वार्षिक रही है। फिर है तीव्र जनसंख्या वृद्धि का काल। तीव्र जनसंख्या वृद्धि का काल तो भारत में सन उन्नीस सौ इक्यावन से 2001 तक की 50 वर्षों की अवधि में छियासठ दशमलव सात करोड़ लोग बढ़े हैं, यानी कि तीव्र जनसंख्या वृद्धि हुई है इसमें। इस अवधि में जनसंख्या वृद्धि की दर 2.36% वार्षिक रही है और इन चरण में जनसंख्या वृद्धि का मूल कारण मृत्यु दर में कमी आना बताया गया है। और मृत्यु दर में कमी क्यों आया है? क्योंकि इस समय भारत में चिकित्सा का विकास हो चुका था, क्योंकि भारत इस समय स्वतंत्र हो चुका था और यहाँ पर शिक्षा वगैरह सभी प्रकार की सुविधाएं आ चुकी थी, जिसकी वजह से मृत्यु दर में कमी आई और जन्म दर में तीव्र वृद्धि हुई। इसके कारण यहाँ पर जनसंख्या का विस्फोट का काल भी कहा जाता है उन्नीस सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ इकहत्तर को। सन 1921 की जनगणना को भारत में जनांकिकी परिवर्तन का महान विभाजन वर्ष कहा जाता है, क्योंकि इस वर्ष क्या हुआ, 1920 तक के जनसंख्या में क्या हुआ, धीमी गति रही, यानी कि जनसंख्या में कोई बढ़ोतरी नहीं हुई, लेकिन 1921 के बाद जनसंख्या में वृद्धि हुई, इसलिए इसे जनसंख्या विभाजन वर्ष के नाम से जाना जाता है। तो इसे ध्यान रखेंगे। फिर है भारत में 1921 के पूर्व की अवधि को प्रथम अवस्था कहा जाता है, जिसमें 1921 से उन्नीस सौ इक्यावन तक की अवधि को तृतीय अवस्था कहा जाता है। द्वितीय और तृतीय अवस्था इसमें सम्मिलित है और तृतीय अवस्था कहते हैं इसमें। तृतीय अवस्था में उन्नीस सौ इक्यावन से इकसठ के दौरान भारत में 7.8 करोड़ जो जनसंख्या है उनकी वृद्धि हुई और उन्नीस सौ इकसठ से इकहत्तर में 10.8 करोड़ की वृद्धि हुई। इस प्रकार से इसमें वृद्धि हुई। इसे आप स्क्रीनशॉट करके लिख लेंगे या तो इतना को ही लिखेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है।
इसके बाद है जनसंख्या वृद्धि के विभिन्न क्षेत्र। तो भारत में जनसंख्या वृद्धि के जो विभिन्न क्षेत्र है उनका अध्ययन करते हैं। सबसे पहले है कम जनसंख्या वृद्धि के क्षेत्र। इसके अंतर्गत कौन कौन आते हैं? इसके अंतर्गत उन्नीस सौ इक्यानवे से 2001 के दशक में भारत में औसत वार्षिक जनसंख्या वृद्धि 1.95 परसेंट रही है और देश के दक्षिणी भाग में केरल व तमिलनाडु में जनसंख्या वृद्धि दर सबसे कम रहा है, 1.06 परसेंट पाई जाती है। यानी कि सबसे कम जनसंख्या वृद्धि दर कहाँ है? केरल और तमिलनाडु में उस समय था। इसके बाद है मध्यम जनसंख्या वृद्धि क्षेत्र। तो पंजाब, उत्तराखंड, कर्नाटक, हिमाचल प्रदेश व उड़ीसा, छत्तीसगढ़ राज्य वगैरह है जो जनसंख्या वृद्धि पर 1.5 परसेंट से 2.0 परसेंट के मध्य पाई जाती है। ये मध्यम जनसंख्या वृद्धि दर वाला क्षेत्र है। फिर है अधिक जनसंख्या वृद्धि दर वाले क्षेत्र है। इसके अंतर्गत भारत के अधिकांश जनसंख्या वृद्धि वाले राज्य आते हैं। उत्तर प्रदेश, राजस्थान, बिहार, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल, ये सभी क्या है, अधिक जनसंख्या वाले क्षेत्र है जो इसमें आते हैं। इसमें क्या है, two point sorry two point zero से लेकर के टू पॉइंट फाइव परसेंट तक के यहाँ पर जनसंख्या वृद्धि दर है वार्षिक। इसके बाद है अत्यधिक जनसंख्या वृद्धि के क्षेत्र। जिन राज्यों में, जिन राज्य व केंद्र शासित प्रदेशों में जनसंख्या की औसत वार्षिक वृद्धि दर 2.5 परसेंट से अधिक मिलती है, उन्हें इस वर्ग के अंतर्गत रखा जा सकता है। और इसके अंतर्गत नागालैंड, दादरा नगर हवेली, दमन दीव, मेघालय, दिल्ली, मणिपुर, मिजोरम, सिक्किम, चंडीगढ़ तथा जम्मू कश्मीर इसमें शामिल है। तो ये सभी क्या है, अत्यधिक जनसंख्या वृद्धि वाले क्षेत्र है। ये डायग्राम भी दिया हुआ है, इसमें 2001 से 2011 तक वाले जो दस की जनसंख्या वृद्धि हुई उन क्षेत्रों की, तो आप इसे बना भी सकते हैं मैप को। पहले इतने को स्क्रीनशॉट कर लीजिए, इसके बाद इसके नीचे साइड की स्क्रीनशॉट कर लेंगे। फिर नीचे है जनसंख्या वृद्धि को कम करने के उपाय। पहले तो हम देख लिए अब जनसंख्या वृद्धि के क्षेत्र, अब जनसंख्या वृद्धि को कम करने के उपाय क्या-क्या हो सकते हैं भारत में, ये देखते हैं। जनसंख्या वृद्धि को कम करने के उपाय। तो जनसंख्या वृद्धि को कम करने के निम्न उपाय हो सकते हैं। फर्स्ट क्या है, परिवार नियोजन। फिर क्या है, जनसंख्या संबंधी नीतियाँ। फिर है नसबंदी, गर्भ निरोधक गोलियाँ और लूप आदि का प्रयोग। फिर है गर्भपात और जन सहयोग। तो ये सभी है जिसके द्वारा हम जनसंख्या वृद्धि को कम कर सकते हैं।
पहले हम अध्ययन करते हैं परिवार नियोजन के, इस सभी का टॉपिक वाइज हम अध्ययन करेंगे। परिवार नियोजन, इसका आशय है प्रत्येक परिवार को जान या समझ बूझ करके या और सोच समझ करके सीमित करने हैं, यानी कि परिवार को समझ बूझ करके उसको छोटा करना है। यदि जनसंख्या को आबाद गति से बढ़ने दिया जाए तो जनसंख्या इतनी अधिक हो जाएगी कि उनका पालन पोषण क्या हो जाएगा, अत्यधिक कठिन हो जाएगा, खाने वगैरह में कमी हो जाएगी। माल्थस का कहना है कि अधिक जनसंख्या वृद्धि होने पर नैसर्गिक नियंत्रण का नियम लागू होने लगता है और महामारी, अकाल, भूख जैसे जो प्रकोप है वो मनुष्य का जीवन दूभर हो जाता है और वो क्या कर लेते हैं, मनुष्य के जीवन दूभर होने के बाद वह आत्महत्या कर लेता है या तो जो प्राकृतिक नियम है वो उसे अपने साथ ले जाता है, यानी कि उसकी मृत्यु हो जाती है। यह कहा गया है। आप सभी को पता है कि भारत में इस वजह से जनसंख्या के वृद्धि की वजह से लगभग एक से डेढ़ करोड़ जो बच्चे होते हैं या लोग होते हैं वो मह इससे शिकार होते हैं, क्या बोलते हैं उसको, कुपोषण बोलते हैं, कुपोषण के शिकार हो जाते हैं प्रत्येक वर्ष, वो इसी की वजह से है। अतः इस स्थिति से बचने के लिए विद्वानों ने परिवार नियोजन का विचार प्रस्तुत किया है, क्योंकि परिवार नियोजन नहीं करेंगे तो जनसंख्या बढ़ते जाएगा और ये जो कुपोषण की जो आंकड़ा है वो भी बढ़ते जाएगा। और कुपोषण के आंकड़ा इसलिए बढ़े क्योंकि खाद्यान्न पदार्थ तो मिल रहा है भारत में सभी को पर्याप्त मात्रा में और कुछ को भी नहीं मिल रहा है, लेकिन उसमें पोषण युक्त खाद्यान्न पदार्थ नहीं मिल रहा है। केवल चावल दाल बस खाए, चावल दाल बस में किसी व्यक्ति का जो भरण पोषण वो नहीं हो सकता, उसके लिए और भी प्रोटीन विटामिन की आवश्यकता होती है जिसकी वजह से व्यक्ति स्वस्थ हो, कुपोषण का शिकार न हो। लेकिन भारत में कुपोषण की जो समस्या है वो बहुत ज़्यादा है क्योंकि भारत में जनसंख्या वृद्धि तीव्र गति से है और जो पौष्टिक आहार है उसकी कमी है। इसके अंतर्गत जो दंपति बच्चों के जन्म के बारे में सोच समझकर ऐसे उपाय अपनाते हैं कि वे अधिक उत्पन्न न हो और दो या दो से अधिक बच्चा उत्पन्न हो, तथा इसमें क्या होता है, उनके जन्म के मध्य कम से कम तीन वर्ष का अंतर हो, ये सभी का ध्यान रखना चाहिए। इसमें केवल दो या एक ही बच्चा उत्पन्न हो, ये सभी योजनाएं चलाई गई, लेकिन ये भी असफल रहा। इसे सुधार लेंगे, ये तथा लिखा हुआ है। भारत में परिवार नियोजन की आवश्यकता क्यों है, ये देखते हैं। भारत जैसे देश में जहाँ अरब से भी अधिक जनसंख्या है, परिवार नियोजन के उपायों को कठोरता से लागू न करने के कारण दो हज़ार ग्यारह तक जनसंख्या बढ़कर एक अरब इक्कीस करोड़ को पार कर चुके हैं और 2023 में अभी वर्तमान में कितना हो गया है, एक अरब बयालीस करोड़ हो चुकी है। जनसंख्या की तीव्र वृद्धि को रोकने के लिए परिवार नियोजन आवश्यक है और परिवार नियोजन की जो आवश्यक निम्नलिखित कारणों भी जरूरी है।
परिवार नियोजन क्यों जरूरी है, ये कारण भी देख लेते हैं। परिवार नियोजन पढ़ रहे हैं तो परिवार नियोजन को सुखी रहने के लिए आवश्यक है, फिर बच्चों को स्वस्थ बनाए रखने के लिए, बच्चों को अच्छी शिक्षा दिलाने के लिए और देश में पूर्ण रोजगार की स्थिति उत्पन्न करने के लिए। इन सभी कारणों के लिए और देश के संसाधनों का सर्वोत्तम उपयोग के लिए भी जनसंख्या नियंत्रित रखना आवश्यक है। फिर है जनसंख्या नीति। तो जनसंख्या के जो वृद्धि है उसको नियंत्रित करने के उपाय में सेकंड क्या है, जनसंख्या नीति है, पॉपुलेशन पॉलिसी। भारत में अत्यंत तीव्र गति से जनसंख्या वृद्धि हो रही है और इस प्रकार की वृद्धि लोगों के रहन सहन के स्तर को ऊंचा उठाने में बाधा हो रहा है। इसलिए भारत सरकार ने सन उन्नीस सौ बावन में परिवार नियोजन कार्यक्रम लागू किया और प्रथम और द्वितीय पंचवर्षीय योजनाओं में इस कार्यक्रम को संबोधित किया और जिससे इसके अंतर्गत परिवार नियोजन कार्यक्रम का संदेश और गर्भ निरोधक उपायों को आम लोगों तक पहुंचाने या उन तक पहुंचाने का बात कहा गया इसमें। फिर सन उन्नीस सौ छिहत्तर में भारत सरकार ने राष्ट्रीय जनसंख्या नीति की घोषणा की और इसी नीति का लक्ष्य है जन्म दर को पांचवी पंचवर्षीय योजना के आरंभ में पैंतीस प्रति हजार से घटा करके छठी योजना के अंत में तीस प्रति हजार तक लाने का लक्ष्य रखा गया। भारत की जो नवीनतम जनसंख्या नीति है वो 2000 में बनाई गई और इस सन में 2010 में भारत में जन्म दर कितनी थी, 22 थी और तथा मृत्यु दर कितना 7.2 दर्ज की गई। और नवीनतम जनसंख्या नीति के अंतर्गत जो योजनाएं प्रस्तुत की गई वो इस प्रकार से है। और नवीनतम जनसंख्या नीति कब प्रस्तुत की गई, सन 2000 को, और उसकी जो मुख्य उद्देश्य थी वो इस प्रकार से है, तो वो उसका अध्ययन करते हैं। सभी तरह के परिवार कल्याण कार्यक्रम निःशुल्क चलाए जाएं। फिर सेकेंड है मातृ और शिशु स्वास्थ्य को प्रभावशाली बनाया जाए। और तीसरा है स्त्रियों की शिक्षा के स्तर में भी सुधार किया जाए। और चौथा है लड़कियों की जो विवाह की उम्र है उसे पंद्रह वर्ष से बढ़ा करके अट्ठारह वर्ष और लड़कों की जो विवाह की उम्र है उसे अट्ठारह वर्ष से बढ़ाकर इक्कीस वर्ष कर दी जाए, ये कहा गया। फिर है सफल परिवार कल्याण कार्यक्रम वाले जो राज्यों की केंद्रीय सहायता के स्तर में वृद्धि कर दी जाए। इसके बाद है जनसंख्या शिक्षा पर जोर दिया जाएगा। फिर नेक्स्ट उद्देश्य है वो है परिवार कल्याण कार्यक्रम के लिए सभी केंद्रीय एवं राज्य सरकारों के जनसंचार माध्यमों का उपयोग किया जाए। इसके बाद है इस कार्यक्रम में सभी स्वयंसेवी संस्थानों व संगठनों का अधिक से अधिक उपयोग किया जाए। और इसके बाद नेक्स्ट उद्देश्य है प्रजनन विज्ञान के शोध पर विशेष ध्यान दिया जाएगा और इस कार्यक्रम में सभी केंद्रीय व राज्यों के जो विभाग हैं उनके सहयोग भी लिया जाए। और फिर समय समय पर केंद्रीय सरकार द्वारा परिवार जो परिवार कल्याण कार्यक्रम है उनकी समीक्षा भी की जानी चाहिए। ये सभी इसके अंतर्गत उद्देश्य रखे गए।
इसके बाद है जनसंख्या वृद्धि रोकने के लिए सरकारी नीति अपने आप पूर्ण है। आवश्यक है कि जनसंख्या शिक्षा पर अत्यधिक बल दिया जाए, क्योंकि जनसंख्या क्या है, अशिक्षित है, जिसकी वजह से ये जो सरकारी नीति है वो असफल रही है। तो इसके लिए क्या करना चाहिए सरकार को, इसके बारे में थोड़ा सा मोटिवेशन लाइन दिया हुआ है। जैसे कि प्राथमिक विद्यालयों में ही छोटे परिवार के लाभों से लाभों से क्या किया जाए, विद्यार्थियों को अवगत कराना चाहिए, यानी कि फ्री शिक्षा के बारे में जो गरीब लोग हैं उनको बताना चाहिए। इसके बाद है माध्यमिक स्तर से लेकर के कॉलेज स्तर तक के विद्यार्थियों को जनसंख्या नियंत्रण के सभी तरीके बताए जाने चाहिए, उनको सिखाया जाना चाहिए, उनके बारे में अवेयर कराना चाहिए। और जनसंख्या नियंत्रण के लिए यह आवश्यक है कि जिन लोगों ने तीन या उससे अधिक बच्चे हैं उनका अनिवार्य रूप से जो बंधन या करण वगैरह है उनका दिया जाना चाहिए। फिर है नसबंदी, गर्भ निरोधक गोलियां व लूप का प्रयोग, ये हमारा तीसरा कारण कार्य है इसके अंतर्गत जनसंख्या को नियंत्रित करने के। तो इसमें जनसंख्या की वृद्धि को रोकने के लिए देश में जो बंध्याकरण कार्यक्रम है उसको सन उन्नीस सौ छप्पन में प्रारंभ किया गया और देश में वर्ष 2010-11 में नसबंदी कराने वालों की संख्या पचास दशमलव जीरो जीरो नाइन लाख हो गई तथा इनकी अवधि में पचपन इसी अवधि में पचपन दशमलव इकसठ लाख महिलाओं ने लूप लगवाई। जनसंख्या वृद्धि को रोकने का अस्थायी ढंग निरोध का प्रयोग है। देश में वर्ष 2007 से 8 में परिवार नियोजन कार्यक्रम अपनाने वाले लोगों की संख्या एक सौ दस पॉइंट नाइन वन लाख थी। फिर है गर्भपात, ये नेक्स्ट पॉइंट है। जनसंख्या वृद्धि को रोकने में गर्भपात को भी अपनाया जाता है, परंतु भारत में विवाहपूर्ण गर्भपात को कानूनी वैधता प्राप्त नहीं है, इसे अपराध कहा जाता है। यहाँ जो पति की इच्छा के विरुद्ध किसी भी प्रकार की गर्भपात कराते हैं तो उनको उस गंभीर जो समस्या है उसकी सामना करना पड़ सकता है। जो गर्भवती महिला है वो बीस हफ्ते की गर्भावस्था तक गर्भपात करा सकती है और यहाँ प्रतिवर्ष छः लाख गर्भपात कराए जाते हैं। भारत में वर्तमान समय में नौ हज़ार छः सौ पैंतालीस मान्यता प्राप्त गर्भपात केंद्र है, जहाँ पर इस दौरान गर्भपात करा सकते हैं। फिर है जन सहयोग, ये नेक्स्ट पॉइंट है जनसंख्या नियंत्रण के। इसमें जनसंख्या की वृद्धि को रोकने में जन सहयोग की भागीदारी होना बहुत आवश्यक है। जब जनता में जागरूकता बढ़ती है तो परिवार सीमित करने की कोशिश होती है। तो इसमें इतना ही टॉपिक है। धन्यवाद।